आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। स्वच्छता सर्वेक्षण के परिणामों में इंदौर को तीसरी बार देश का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। दिल्ली के विज्ञान भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इंदौर की महापौर मालिनी गौड़, नेता प्रतिपक्ष फौजिया अलीम और नगरीय प्रशासन मंत्री जयवर्धन सिंह को ये पुरस्कार सौंपा। समारोह में इंदौर को फाइव स्टार रेटिंग और बोहरा समाज के धर्मगुरू सैयदना साहब की वास के लिए इनोवेटिव श्रेणी में पुरस्कृत किया गया। सबसे स्वच्छ राजधानियों में भोपाल पहले स्थान पर है। दस लाख से ज्यादा आबादी वाले शहरों में अहमदाबाद और पांच लाख से कम आबादी वाले शहरों में उज्जैन ने बाजी मारी। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में चार हजार दो सौ सैंतीस शहरों का सर्वेक्षण 28 दिनों में किया गया। इस दौरान विभिन्न टीमों ने चौसठ लाख लोगों से सवाल जवाब किए। इसके साथ ही सोशल मीडिया के माध्यम से इन शहरों के चार करोड़ लोगों से फीडबैक भी लिया गया। कार्यक्रम के अवसर पर उपस्थित श्रोताओं को संबोधित करते हुए श्री कोविंद ने उन सभी की सराहना की जो देश में स्वच्छता अभियान में सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं। श्री कोविंद ने कहा कि साफ सफाई को लेकर लोगों के नजरिये में बदलाव लाने की जरूरत है। सरकार देशभर में कल जन औषधि दिवस मनाएगी। देश के साढ़े छह सौ जिलों में पांच हजार से अधिक प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना केन्द्र काम कर रहे हैं। नई दिल्ली में एक संवाददाता सम्मेलन में रसायन और उर्वरक राज्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी इस अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूरे देश के पांच हजार जन औषधि केन्द्रों को संबोधित करेंगे। श्री मांडविया ने बताया कि ये केन्द्र किफायती दर पर गुणवत्ता वाली दवाइयां उपलब्ध करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार का 2020 तक ब्लॉक स्तर पर जन औषधि केन्द्र खोलने का लक्ष्य है। उन्होंने कहा कि जन औषधि केन्द्रों से प्रतिदिन 10 से 15 लाख लोगों को फायदा हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने कुंभ मेले के स्वच्छता कर्मचारियों के लिए बनाए गए कल्याण कोष में अपनी निजी आय से 21 लाख रुपए दान किए हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय के ट्वीट में कहा गया है कि प्रधानमंत्री ने सोल शांति पुरस्कार में मिले एक करोड़ रुपए भी नमामि गंगे परियोजना को दान किए थे। इससे पहले प्रधानमंत्री को मिले विभिन्न स्मृति चिन्हों की नीलामी से प्राप्त हुए तीन करोड़ चालीस लाख रुपए भी नमामि गंगे परियोजना के लिए दिए गए थे। भिंड जिले में माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल द्वारा संचालित दसवीं बोर्ड के पेपर में बाईस नकलची पकड़े गए हैं।
कल इसी दौरान एक छात्र को नकल में सहयोग करने के आरोप में एक केन्द्राध्यक्ष को भी निलंबित कर दिया गया। परीक्षा में लापरवाही पर कलेक्टर ने दो केन्द्राध्यक्ष की वेतन वृद्धि रोकने का नोटिस दिया है। नकल पर सख्ती के चलते छब्बीस हजार नौ सौ तीन छात्र परीक्षा देने पहुंचे, जबकि एक हजार आठ सौ सत्ताईस छात्र गैर हाजिर रहे। शिवपुरी से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले के खोड़ गांव में हाईस्कूल की परीक्षा के दौरान तेरह छात्र नकल करते हुए पकड़े गए। जिला शिक्षा अधिकारी ने यहां के केन्द्राध्यक्ष को नोटिस जारी किया है। मुरैना जिले में नियम विरूद्ध चल रही पांच निजी बसों को परिवहन विभाग ने जब्त किया है। अंबाह मुरैना मार्ग पर कल जिला परिवहन अधिकारी के निर्देश पर हुई चेकिंग के दौरान तीन बसें जब्त की गई, जिन पर करीब पांच लाख रुपए का कर बकाया था। वहीं एक बस बिना परमिट के संचालित थी। बताया जा रहा है कि इन बसों से परिवहन विभाग टैक्स के साथ साथ जुर्माना भी वसूलेगा, तभी ये फिर से संचालित हो सकेंगी। सामाजिक न्याय एवं निःशक्तजन कल्याण मंत्री लखन घनघोरिया ने आज सतना जिला अस्पताल परिसर में सेवा संकल्प संस्था द्वारा नवनिर्मित भवन का लोकार्पण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि दूसरों की सेवा से बड़ा कोई और पुण्य नहीं है। इस मौके पर क्षेत्रीय सांसद गणेश सिंह ने कहा कि सेवा संकल्प संस्थान ने सेवा भाव के मामले में अपना अलग स्थान बनाया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। Madhya Pradesh women's press club ने आज राजधानी भोपाल में पॉलिटिक्स में हिट कितने फिट विषय पर एक परिचर्चा का आयोजन किया। इसमें पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा, विधानसभा उपाध्यक्ष हिना कांवरे सहित कई जनप्रतिनिधि शामिल हुए। पूर्व केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कल ग्वालियर के भगवत सहाय मेडिकल सभागार में एक हजार बिस्तर के अस्पताल निर्माण कार्य का शुभारंभ किया। खंडवा कलेक्टर विशेष गढ़पाले ने पुलिस अधीक्षक के साथ अग्नि दुर्घटना प्रभावित गांव आवलिया नगोतर का दौरा किया। रीवा संभागायुक्त डॉक्टर अशोक कुमार भार्गव ने आज कमिश्नर कार्यालय में आयोजित समारोह में इकसठ सेवानिवृत्त कर्मचारियों को पीपीओ प्रदान किए। और सतना जिले के चित्रकूट में आज अमावस्या मेले पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु मंदाकिनी नदी में स्नान कर कामदगिरि पर्वत की परिक्रमा कर रहे हैं। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।